हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल English agenda में। आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आई हूँ उसमें हम जानेंगे कि school assembly के टाइम जो हमें बहुत से कमांड्स और जो इंस्ट्रक्शन देनी होती है वो हम English में कैसे बोलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं फर्स्ट सेंटेंस क्या है। सुप्रभात, सभी लोग एक लाइन बनाकर असेंबली ग्राउंड में जाइए। Good morning everyone, make a line and go to the assembly ground. Classes, यहाँ वहाँ मत घूमो, हाइट के अनुसार अपनी लाइन खुद बनाओ। Yes classes, don't move here and there, make your line yourself according to height. फिर हम बच्चों को कहते हैं एक हाथ का फासला लीजिए, टेक वन हैंड डिस्टेंस। सीधे खड़े रहो, कोई बात नहीं करेगा। Stand straight, nobody will talk. सही से खड़े रहो, हिलो मत। Stand properly, don't move. Line को टेढ़ा मत करो, don't skew the line. फिर जब कुछ बच्चे लेट आते हैं या धीरे धीरे आते हैं, हम लाइन बना रहे होते हैं, तब हम बोलेंगे जल्दी आओ, जल्दी से लाइन में लग जाओ। Come fast, get into the line quickly. फिर जब हमारी लाइन बन जाती है तब हमें कमांड देना होता है स्टैंड एट ईज़ अटेंशन। उसके बाद में हम बोलेंगे सुप्रभात, मैं आप सभी का सुबह की सभा में स्वागत करती हूँ। Good morning everyone, I would like to welcome you all to this morning assembly. चलिए आज की असेंबली शुरू करते हैं। Let's start today's assembly. Students, प्रार्थना के लिए आइए। Yes students, come for prayer. फिर हम बोलते हैं जैसे कि हर दिन है, कभी six class, fifth class, eighth class, सबका बारी बारी से टर्न होता है। तो फिर हम बोलते हैं कि आज प्रार्थना की किसकी बारी है। Whose turn is it for prayer today. फिर जब बच्चे प्रेयर के लिए आ जाते हैं तब हम बोलेंगे, फिर दोबारा से कमांड देंगे स्टैंड एट ईज अटेंशन, और उसके बाद में हम बोलेंगे प्रार्थना स्थिति, अपने हाथ जोड़े और अपनी आंखें बंद कीजिए। Prayer position, join your hands and close your eyes. Assembly की शुरुआत गायत्री मंत्र से करें। Start the assembly with Gayatri Mantra. ठीक है, अब हिंदी प्रार्थना शुरू करें। Okay, now start the Hindi prayer. या फिर अगर English बोलते हो तो पहले आप बोल सकते हैं okay now start the English prayer. फिर प्रार्थना ख़त्म होने के बाद में हम बोलेंगे अपने हाथ नीचे करें और अपनी आंखें खोल लें। Down your hands and open your eyes. फिर उसके बाद में फिर से हमें बोलना होता है स्टैंड एट ईज अटेंशन, यानी सावधान विश्राम।
प्रेयर के बाद में हम नॉर्मली प्लेज बोलते हैं, तो उसके लिए हम बोलेंगे प्रतिज्ञा स्थिति ले, टेक प्लेज पोजीशन, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं प्रतिज्ञा के लिए अपना दाहिना हाथ आगे बढ़ाएं, just forward your right hand for pledge. और फिर उसके बाद में स्कूल्स में आजकल एक्सरसाइज भी होती है असेंबली टाइम में ही, तो उसके लिए हम बोलेंगे ठीक है व्यायाम के लिए तैयार हो जाओ, उचित दूरी ले लें। Yes get ready for exercise या फिर get ready for PT, take enough distance. ठीक से करें, do properly. फिर एक्सरसाइज करवाने के बाद में हम बोलेंगे अब दो मिनट का विश्राम लेंगे, now take two minute rest. और उसके बाद में जैसे न्यूज़पेपर रीडिंग या फिर पोएम रीडिंग, जी के क्वेश्चन, इन सब का टर्न आता है, तो उसके लिए देखिए हम कमांड कैसे देंगे। आज न्यूज़पेपर कौन पढ़ेगा? Who will read the newspaper today? बातें नहीं, ध्यान से सुनिए, don't talk, listen carefully. Rita class seven से न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए आइए। Rita from class seven come for newspaper reading.
Rohan class six से आज के सुविचार के लिए आइए।
Now Rohan from sixth standard come for today's thought. फिर थॉट के बाद में हम बोल सकते हैं जैसे बहुत अच्छे, मैं आशा करती हूँ कि आप इस सुविचार को याद रखेंगे और इसके अनुसार आचरण करने की कोशिश करेंगे। Very nice, I hope you will remember this thought and try to act accordingly. Arjun class ninth से आइए और सामान्य ज्ञान के प्रश्न पूछिए। Arjun from class ninth come and ask some G K question. फिर जब बीच में बच्चे हैं जी के क्वेश्चन पूछते हैं तो नॉर्मली आपस में बातें करने लग जाते हैं, तो उस वक्त हम बोल सकते हैं
फुसफुसाना बंद करो, ध्यान से सुनो। Stop whispering, listen carefully. यदि आप उत्तर जानते हैं तो अपना हाथ उठाएं।
Raise your hand if you know the answer. कृपया आगे आइए जिनका जन्मदिन है।
Please come forward whose birthday is today.
सभी को जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। Many many happy returns of the day everyone. आइए सभी को जन्मदिन की शुभकामनाएं दें। Let's wish everyone a happy birthday. और उसके बाद में जब असेंबली में प्रेयर प्ले सब हो जाती है तो हम बच्चों को कहते हैं कि आ जाइए अब अपनी लाइन में लग जाइए। तो उसके लिए क्या बोलेंगे, आप सभी का धन्यवाद, अब सभी अपनी लाइन्स में शामिल हो जाइए। Thank you everyone, now join your line. उसके बाद में हम प्रिंसिपल मैम को इनवाइट करेंगे। मैं हमारी प्रिंसिपल मैम से अनुरोध करना चाहती हूँ कि वे आएँ और बच्चों को कुछ शब्द कहें। I would like to request our principal ma'am please come and say few words to the children. सभी शांति बनाए रखें। Silence everyone.
फिर लास्ट में राष्ट्रगान होता है तो उसके लिए हम बोलेंगे राष्ट्रगान के लिए तैयार हो जाइए, get ready for national anthem. उसके बाद में जब असेंबली ख़त्म हो जाती है तो हम बोलेंगे सभी का दिन मंगलमय हो और अब अपनी अपनी कक्षाओं में जाइए। Have a nice day everyone and now go to your respective classes. Students दौड़े नहीं, धीरे धीरे जाइए, किसी को भी धक्का मत दीजिए। Students don't run, go slowly and don't push anyone. तो ये तो थे वो सेंटेंस जो हम school assembly के टाइम यूज़ करते हैं। और अगर आपको school assembly से रिलेटेड और कोई भी सेंटेंसेस जानने हो तो मेरा ये वीडियो देखिएगा, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।